प्रचार करेंगे।
사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, शाखा कलीसिया, स्थानीय कलीसियाओं के सभी सदस्य, जिससे दर्शक और परमेश्वर की सभी संतान जो ऑनलाइन इस सभा में शामिल होते हैं,
GCN 창세기 강의 여덟 번째 시간입니다.
यह उत्पत्ति पर आठवां सत्र है।
지난 시간에 이어 성부 하나님의 육체 중 하나인 일곱 영에 대해 말씀드리겠습니다.
पिछले संदेश से आगे बढ़ते हुए मैं आपको सात आत्माओं के बारे में बताने जा रहा हूं जो पिता परमेश्वर के विभाजित अस्तित्व में से एक है।
일곱 영이란 성도들에게서 일곱 가지로 측정하는 아버지 하나님의 마음이라 했지요.
मैंने आपसे कहा था कि सात आत्माएं परमेश्वर का हृदय है जो सात क्षेत्रों में लोगों को मापती है।
일곱 가지로 측정한 결과 각각의 믿음의 분량에서 합격을 하면 기도의 응답이 주어지게 됩니다.
यदि वे अपने विश्वास के परिमाण के अनुसार सात आत्माओं के मापदंड को पास कर लेते हैं तो उनकी प्रार्थना को उत्तर दिया जाता है।
여러분들 기도에도 응답받지 못하신 분들은 오늘 말씀을 잘 들으셔서 내가 왜 기도에 응답받지 못하는가를
प्रिय भाई और बहनों, आप में से वो लोग जिनको आप अपनी प्रार्थना को उत्तर नहीं मिला है, मुझे आशा है कि आप आज के संदेश को ध्यान से सुनेंगे और समझेंगे कि आपको आपकी प्रार्थना का उत्तर क्यों नहीं मिल रहा है।
그 문제를 해결하시면 기도의 응답을 받을 수가 있는 것입니다. 합격의 기준은 모두 같은 것이 아니라 각각의 믿음의 분량에 따라 다르다 했습니다.
मैंने यह भी बताया कि इसे पास करने का मापदंड सभी के लिए समान नहीं है, बल्कि प्रत्येक व्यक्ति के विश्वास के परिमाण के अनुसार अलग-अलग है।
그래서 일곱 영은 가장 먼저 믿음을 측정하고 나머지 여섯 가지의 합격선을 믿음의 분량에 따라 정하지요.
यही कारण है कि सात आत्माएं पहले आपके विश्वास को मापती है और बाकी छह क्षेत्रों के लिए मापदंड उनके विश्वास के परिमाण के अनुसार निर्धारित किए जाते हैं।
일곱 영이 두 번째로 측정하는 것은 기쁨입니다.
आनंद दूसरा गुण है जिसे सात आत्माएं मापती हैं।
기쁨은 구원받은 사람들의 대표적인 증거입니다.
आनंद उद्धार पाए लोगों के पास मौजूद सबसे महत्वपूर्ण प्रमाणों में से एक है।
자, 첫 번째 측정은 뭐라고 했죠?
अब पहला मापदंड क्या है?
믿음은 지난주에 설명했고요.
वो विश्वास है।
오늘은 기쁨.
मैंने इसे पिछले सप्ताह आपको समझाया था।
기쁨은 구원받은 사람들의 대표적인 증거입니다.
आज मैं आपको आनंद के बारे में बताऊंगा। आनंद उद्धार पाए लोगों के पास मौजूद सबसे नहीं करते।
여러분이 진정 하나님을 만났고 사랑한다면 세상 것을 사랑치 않습니다.
आप संसार के वस्तुओं से प्रेम करते हैं। जितना आप संसार से प्रेम करते हैं, यह इस बात का प्रमाण है कि पिता का प्रेम आपके अंदर नहीं है।
그리고 끊어버리고 싶습니다. 하나라도 끊어버리고 더 주님 닮기를 원하게 된다.
यदि आप परमेश्वर से प्रेम करते हैं तो आप संसारिक चीजों को दूर कर देंगे। जैसे ही आप एक और चीज को दूर करेंगे, आप परमेश्वर की तरह बनना चाहेंगे।
세상을 사랑하여 세상을 취하면 하나님과의 사이에 죄의 담이 생기고 그러면 영적인 기쁨이 사라집니다.
यदि आप संसार से प्रेम करते हैं और संसारिक चीजों की खोज करते हैं तो आपके और परमेश्वर के बीच पाप की दीवार खड़ी हो जाती है और फिर आपका आत्मिक आनंद गायब हो जाता है।
이런 경우 신앙생활한 지가 오래됐고 직분이 있다 해도 기도 응답을 받지를 못하죠.
इस मामले में भले ही आप लंबे समय से मसीह हो और आपके पास चर्च में पद हो, तो भी आपको अपनी प्रार्थना को उत्तर नहीं मिल सकता है, क्योंकि आपके विश्वास के अनुसार आप में आनंद के फल की मात्रा कम है, इसलिए आप सात आत्माओं के मापदंड को पार नहीं कर सकते हैं।
그 믿음의 분량에 맞는 기쁨의 열매가 부족하여 일곱 영이 측정할 때 합격하지를 못합니다. 성도 여러분, 기쁨은 또한 두루 화평할 때 나옵니다.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, आनंद भी शांति से आता है।
먼저는 아버지 하나님과 화평하고 다음으로 주변의 사람들과 화평해야 하지요.
आपको पहले पिता परमेश्वर के साथ शांति बनानी चाहिए और फिर अपने पड़ोसी के साथ शांति बनानी चाहिए।
또한 자기 자신과도 화평을 이룬 사람은 기쁨이 샘솟듯 넘쳐납니다.
इसके अलावा यदि आप अपने आप में शांति में हैं तो आनंद हमेशा आप में उमड़ता रहेगा।
여러분이 최소한 아버지 하나님과만 화평해도 마음 중심에서 기쁨이 떠나지 않습니다.
यदि आप पिता परमेश्वर के साथ शांति में हैं तो कम से कम आपके हृदय से खुशी गायब नहीं होगी।
아버지 하나님과 화평하기 위해서는 어떤 죄의 담도 만들지 않아야 하지요.
पिता परमेश्वर के साथ शांति में रहने के लिए आपको कभी भी पापों की दीवार नहीं बनानी चाहिए।
즉 하나님의 말씀 안에 살아야 합니다.
दूसरे शब्दों में आपको परमेश्वर के वचन में रहना चाहिए।
그러면 여러분 자신을 한번 점검해 보세요.
अब आप अपने आप को जांचें,
정말 마음 안에 기쁨이 넘치는지요?
क्या सचमुच आपके हृदय में उमड़ता हुआ आनंद है?
이래도 기쁘고 저래도 기쁜 몇 달 전에도 몇 주 전에도 기쁨이 넘쳤는가?
क्या आप किसी भी प्रकार की स्थिति में आनंदित होते हैं?
그제도 어제도 오늘도 기쁨이 넘치는가?
क्या आप कुछ महीने पहले आनंदित थे या कुछ हफ़्ते पहले, कल और या क्या आप अभी भी आनंदित हैं?
이런 분들이라면 틀림없이 모두와 화평한 삶을 살았을 것입니다.
यदि आप हर समय आनंदित रहते हैं तो आपको अन्य सभी के साथ शांति में रहना चाहिए।
즉 아버지 하나님과도 모든 사람들과도 자기 자신과도 화평한 분이지요.
दूसरे शब्दों में आपको पिता परमेश्वर के साथ साथ दूसरों और स्वयं के साथ शांति में रहना चाहिए।
이렇게 모두와 화평하면 그 안에 계신 성령께서도 기뻐하시고 그 사람에게 하늘의 기쁨을 주십니다.
यदि आप सबके साथ शांति में हैं तो पवित्र आत्मा भी आनंदित होगा और वह आपको स्वर्ग का आनंद देगा। ऊपर से यह आनंद कोई नहीं छीन सकता, यहाँ तक कि शत्रु, दुष्ट और शैतान भी नहीं वो छीन सकते हैं।
위로부터 주시는 기쁨은 어느 누구도 원수 마귀 사단도 절대 빼앗을 수 없는 기쁨이지요. 그런데 이처럼 기쁨이 충만하지 못하다면 내가 어디서 화평을 깼는지 찾아보십시오.
हाल हालाँकि यदि आपके पास इस तरह का उमड़ता हुआ आनंद नहीं है तो कृपया स्वयं को जांचें कि शांति कहाँ भंग हुई है।
예를 들어 일상에서 교통 법규 하나라도 작다고 여김으로 어기지는 않았는지요.
उदाहरण के लिए, क्या आप यातायात नियम को मामूली चीज़ मानकर उनको अनदेखा करते हैं और उसका उल्लंघन करते हैं?
아무리 작은 것이라도 법을 어기는 자체가 화평을 깨는 것입니다. 이렇게 작은 불법 행위들이 여러분이 모르는 사이에 하나 둘 쌓이면 성령께서도 탄식하시고 기쁨도 사라집니다.
चाहे यह कितना भी छोटा क्यों ना हो, सार्वजनिक कानून तोड़ना शांति भंग करना है। जब अधर्म के छोटे छोटे कार्य एक एक करके बढ़ते हैं तो पवित्र आत्मा शोक मनाता है और आपका आनंद भी गायब हो जाता है।
하물며 하나님의 계명을 어긴다면 이는 하나님과의 화평을 대놓고 깬 것이니 마음이 기쁠 리가 없습니다.
इसके अलावा यदि आप परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन करते हैं तो यह परमेश्वर के साथ शांति तोड़ने से कम नहीं है और आप अपना आनंद खो देते हैं।
즉 하나님이 위로부터 기쁨과 평강, 평안을 주실 리가 없다 이 말입니다.
दूसरे शब्दों में ऐसा कोई तरीका नहीं है कि परमेश्वर हमें ऊपर से आनंद और शांति दे सके।
내 안에 성령께서 아버지와 화평이 깨어졌기 때문에 내 안에 성령께서 기뻐하시지 않는다 이 말이에요.
इसका मतलब यह है कि पवित्र आत्मा आप में खुश नहीं है क्योंकि पिता के साथ आपकी शांति टूट गई है।
그러니 평안을 줄 수가 없다 이 말이에요.
तो पिता परमेश्वर आपको शांति नहीं दे सकते।
불안, 근심, 걱정, 염려 등으로 마음이 힘들어지지요.
आपका हृदय फ़िक्र, चिंताओं और डर से व्याकुल रहेगा।
예배 시간이나 기도 시간에 자주 졸음에 빠지는 분들은 대부분이 평소에 기쁨이 없는 것을 봅니다.
जो लोग आराधना सभाओं या प्रार्थना सभाओं के दौरान आसानी से सो जाते हैं, वे उन लोगों में से हैं जिनके पास आनंद नहीं है।
그러니 신령과 진정으로 예배 드려지지도 않고 빨리 저 하나님 말씀이 빨리 끝났으면 하는 그런 마음이 틈타게 된다 이 말이에요.
इसलिए आत्मा और सच्चाई से आराधना करने के बजाय वे आशा करते हैं कि सभा जल्दी खत्म हो जाए।
이거 얼마나 하나님을 서운케 하는 일이에요. 아버지 말씀 듣는 시간이니까 그 시간이 기뻐야 되는데 행복해야 되는데 감사해야 되는데 시간이 길면 더 행복해야 되는데 왜냐하면 아버지 말씀을 더 많이 먹고 있으니까
यह कुछ ऐसा है जो परमेश्वर को निराश करता है। परमेश्वर को वच, परमेश्वर के वचन को सुनते हुए आपको स्वाभाविक रूप से आनंदित, खुश और धन्यवादी होना चाहिए। लंबी आराधना सभाओं के दौरान भी आपको परमेश्वर के वचन को शहद के समान मीठा महसूस करना चाहिए, वरना परमेश्वर कितने निराश होंगे।
아버지 말씀이 꿀맛같이 송이꿀같이 달아야 되는데 그러지 않으면 하나님 아버지를 얼마나 서운케 하는 그 마음입니까?
जो लोग
하늘의 기쁨이 충만한 분들은 예배 시간에도 행복하게 말씀을 듣고 기도도 충만하게 합니다.
जो लोग स्वर्ग के आनंद से भरे हुए हैं, वे प्रसन्नता के साथ परमेश्वर का वचन सुनते हैं, जोशीली प्रार्थनाएँ करते हैं।
그러나 기쁨이 없는 분들은 예배 시간에 말씀을 들어도 은혜 받지 못하고 기도하는 것도 힘들게 억지로 하지요.
हालाँकि जो लोग आनंदित नहीं होते, उन्हें वचन सुनते हुए अनुग्रह नहीं मिलता और वो प्रार्थना करने के लिए भी दबाव महसूस करते हैं।
그러니 신앙생활이 재밌지도 않고 그저 하나의 습관처럼 하는 것입니다.
और इसलिए उनका विश्वासी जीवन आनंदित नहीं होता है, वो केवल आदत के तौर पर अपना धार्मिक जीवन जीते हैं।
진리를 알기 때문에 하나님 말씀을 알기 때문에 행하기는 해야 되겠고 그러니 기쁨보다도 그냥 하나의 참 남이 보기에 아니면 습관을 쫓아 아니면 내가 그만한 위치에서 해야 되기 때문에
और इसलिए उनका विश्वासी जीवन आनंदित नहीं होता है।
하는 하나의 억지가 되어진다 이 말이에요.
विश्वासी जीवन आनंदमय और सुख से भरा होना चाहिए। हालाँकि कुछ ऐसे लोग हैं जो इसे केवल ज्ञान के रूप में ही जानते हैं और क्योंकि वे जानते हैं कि परमेश्वर हमें देखता है, इसलिए वो केवल कर्तव्य की भावना से, दबाव से या केवल आदत के रूप में धर्मी जीवन जीते हैं।
혹여 자신이 여기에 해당한다고 생각되시는 분들은 먼저 세상을 끊으시기 바랍니다. 세상 것이 내게 참 행복을 주지 못합니다.
अगर आपको लगता है कि आप इस श्रेणी में आते हैं तो कृपया पहले खुद को संसार की चीजों से अलग करें।
끊어버리면 끊어버릴수록 위로부터 하나님이 참 행복을 주십니다.
संसारिक वस्तुएँ आपको सच्ची खुशी नहीं दे सकती।
이제 참 기쁨과 참 평안과 행복이 안에서 넘쳐나게 되지요.
जितना अधिक आप इसे दूर करेंगे उतना ही ऊपर से परमेश्वर आपको सच्ची खुशी देंगे। तब आपके अंदर सच्चा आनंद और शांति उमड़ पड़ेगी, क्योंकि आपने संसारिक चीजों को दूर कर दिया है।
예, 세상을 끊었기 때문에 그런 것입니다. 세상의 것을 버리고 영의 것을 사모하여 취하면 성령께서 기뻐하시고 하늘의 기쁨을 주시지요.
यदि आप संसारिक चीजों को दूर कर देते हैं, आत्मिक चीजों को अपना लेते हैं, तो आपके अंदर पवित्र आत्मा खुश होता है, आपको स्वर्गीय आनंद देता है।
또한 불목한 분야를 찾아서 이제 모두와 화평하시기를 바랍니다.
और यह भी कृपया
그래서 하늘의 기쁨으로 충만한 모든 성도님들이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
जांचें कि कहाँ शांति भंग हुई है और शांति बनाएँ। मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ कि आप ऐसा करते हुए स्वर्ग के आनंद से भरपूर हो जाएँ।
예, 사랑하는 성도 여러분, 셋째로 일곱 영은 기도를 측정합니다.
मसीह में प्रिय भाई और बहनों, तीसरे मापदंड में सात आत्माएँ प्रार्थना को मापती है।
자, 첫 번째 뭐예요? 믿음. 두 번째 뭐?
सात आत्माएँ सबसे पहले क्या मापती है और दूसरी चीज क्या मापती है?
기쁨. 세 번째 기도.
सबसे पहले यह विश्वास है और फिर आनंद है।
쉬지 않고 기도하는가? 하나님의 뜻에 합당하게 기도하는가 등을 측정하시지요.
सात आत्माएँ मापती हैं कि आप परमेश्वर की इच्छा के अनुसार बिना रुके प्रार्थना करते हैं या नहीं।
기도는 무조건 많은 시간 한다고 해서 다 합격하는 것이 아닙니다.
सिर्फ इसलिए कि आप लंबे समय तक प्रार्थना करते हैं, इसका मतलब यह नहीं कि आप इस मापदंड को पास कर लेते हैं।
짧은 시간 기도해도 하나님의 마음에 합한 기도를 해야 하지요.
भले ही आप छोटी प्रार्थना करें, आपको इसे परमेश्वर के हृदय के अनुसार करना चाहिए।
하나님의 마음에 합당한 기도는 먼저 습관을 쫓아 기도하는 것입니다.
पिता परमेश्वर के लिए कौन सी प्रार्थना ग्रहण योग्य है?
쉬지 말고 기도하라 하신 말씀처럼 매일 습관을 쫓아 꾸준하게 해야 하지요.
यह एक प्रार्थना है जिसे आप नियमित रूप से
이렇게 항상 기도하는 사람이라야 영적으로 깨어 있을 수 있습니다.
करने का निर्णय लेते हैं। जैसे प्रभु आपसे निरंतर प्रार्थना करने के लिए कहते हैं, आपको ऐसी प्रार्थना करनी चाहिए जो हर दिन अभ्यास से आदत बन जाए।
영적으로 깨어 있으면 어떤 시험에도 들지 않게 됩니다.
केवल वे ही जो इस प्रकार प्रार्थना करते हैं, आत्मा में हर समय वो जागृत रहते हैं।
시험에 들지 않게 깨어 기도하라고 우리 주님이 당부하지 않으셨습니까?
यदि आप आत्मिक रूप से जागृत हैं तो आप अभिलाषाओं में नहीं पड़ेंगे।
제자들에게도 사무엘 선지자도 기도 쉬는 죄를 범치 않겠다고 했지 않습니까? 하나님 앞에 내가 기도 쉬는 죄를 죄를 범치 않겠다.
प्रभु हमें जागृत रहने और प्रार्थना करने के लिए कहते हैं ताकि हम अभिलाषाओं में ना पड़े। भविष्यवक्ता शमूएल ने कहा कि वह प्रार्थना करना बंद करने का पाप नहीं करेगा।
또 기도 쉬는 것도 죄라고 말씀하고 또 하나님 말씀에 항상 깨어 기도하라, 뭐 어, 부르짖어 기도하라.
बाइबल कहती है कि परमेश्वर से प्रार्थना बंद करना पाप है, इसलिए शमूएल ने कहा कि वह ऐसा पाप नहीं करेगा।
이렇게 늘 말씀해도 그거 순종하지 않습니까? 죄 아닙니까?
बाइबल यह भी कहती है कि हमेशा जागते रहो और प्रार्थना करते रहो और प्रार्थना में परमेश्वर को पुकारो।
몰라 신앙생활 한다면서도 이렇게 죄를 짓고 신앙생활 하는 사람들 얼마나 많아요.
परंतु यदि आ...
그러고 있습니다 한다 이 말입니다.
परंतु यदि आप उल्लंघन करें तो यह पाप है।
영적으로 깨어있으면 어떤 시험에도 들지 않게 됩니다.
और कितने मसीही लोग ऐसे हैं जो इस पाप को करते हैं और फिर भी वे कहते हैं मुझे विश्वास है।
설령 어떤 시험이 왔다 해도 신속하게 통과할 수가 있지요.
आइए मैं मुख्य विषय पर वापस जाऊंगा।
우리가 기도를 하면 그 기도는 저축처럼 천국에 쌓입니다.
यदि आप आत्मिक रूप से जागृत हैं तो आप किसी भी परीक्षा में नहीं पड़ेंगे। यहाँ तक कि अगर आपके सामने कोई समस्या आती है या परीक्षा आती है तो भी आप उसे जल्दी से पार करने के योग्य होंगे।
여러분 은행에 저금해 보신 분들 이게 저금 통장에 이렇게 돈이 불어나는 거 보면 행복하지 않습니까?
जब आप प्रार्थना करते हैं तो आपकी प्रार्थना बचत खाते की तरह स्वर्ग में जमा हो जाती है और आप बैंक में, और जैसे कि आप बैंक में अपना पैसा जमा करते हैं, जब वो बढ़ता है तो आपको उसे देखकर खुशी होती है।
그런 걸 아는 사람들은 돈 있으면 또 저금하고 저금하고 하거든요. 아, 통장을 보면 행복하거든요. 또 점점 불어나니까. 기도도 바로 저축처럼 천국에 쌓이는 것입니다.
और फिर जो लोग इस आनंद को जानते हैं वे पैसे बचाते हैं, इसे दोबारा करते हैं, क्योंकि जब वे अपने बैंक के खाते को देखते हैं तो उन्हें खुशी महसूस होती है और पैसा जमा करने की तरह प्रार्थनाएं भी स्वर्ग में जमा होती है।
그래서 항상 깨어 기도해 온 사람은 혹 어떤 위급한 상황에 처했을 때 조금만 기도해도 응답받을 수가 있습니다. 그동안 쌓아놓은 기도가 있기 때문에 그런다 이 말입니다.
इसलिए जो लोग जागृत रहते हैं, हर समय प्रार्थना करते हैं, वे अति आवश्यक स्थितियों में भी आसानी से उत्तर प्राप्त कर सकते हैं।
여러분이 은행에 저금을 해놓으면 필요할 때 꺼내 쓸 수 있는 것과 같지요.
क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी प्रार्थनाएं जमा कर ली है और यह आपके बचत खाते में जमा किए गए पैसों को निकालने जैसा है।
반면 평소에 많이 기도하지 않았다면 어떻겠는지요?
दूसरी ओर यदि आपने अधिक प्रार्थना नहीं की है तो क्या होगा?
그제서야 문제 해결을 받기 위해 기도한다면 얼마나 많이 기도해야 하겠습니까?
किसी समस्या को हल करने या उत्तर पाने के लिए आपको कितनी और कितनी देर तक प्रार्थना करनी चाहिए?
기도를 쉬는 것도 죄라 했는데 그 죄의 벽을 헐기 위해서만도 꽤 많은 시간이 걸릴 것입니다.
बाइबल कहती है कि प्रार्थना बंद करना पाप है। प्रार्थना ना करने के पाप की दीवार को तोड़ने में काफी समय लग सकता है।
자, 그러므로 항상 습관을 쫓아서 쉬지 말고 기도해야 합니다.
इसलिए आपको हमेशा निरंतर प्रार्थना करनी चाहिए और इसे आदत बना लेना चाहिए।
다음으로 무릎을 꿇고 기도해야 합니다.
इसके बाद प्रार्थना करते समय आपको घुटनों के बल बैठना चाहिए।
기도도 그냥 쉽게 앉아서 하든 누워서 하든 아, 편하게 그냥 앉아서 하지.
जब आप प्रार्थना करते हैं तो आप कुर्सी पर बैठ सकते हैं या लेट सकते हैं, लेकिन परमेश्वर क्यों चाहते हैं कि आप प्रार्थना करते समय घुटनों पर बैठें?
왜 하나님은 꼭 이렇게 참 무릎을 꿇고 기도하라고 하시는지 우리 예수님, 우리 주님도 무릎을 꿇고 기도하셨고 성경은 무릎을 꿇고 기도하라고 하신다 이 말입니다.
जब प्रभु ने प्रार्थना की तो उन्होंने भी घुटने टेके और पूरी बाइबल में लोगों के घुटने टेक कर प्रार्थना करने के कई दृश्य हैं।
그러면 당연히 피조물은 우리 순종해야 된다. 하나님의 독생자 아들 우리 예수님도 순종하셨는데 더군다나 우리가 순종하지 않으면 되겠습니까?
तो निसंदेह हमें वचन का पालन करना चाहिए और घुटने टेककर प्रार्थना करनी चाहिए। परमेश्वर के इकलौते पुत्र प्रभु ने भी वैसे ही किया, न केवल बाइबल में भविष्यवक्ता
순종해야죠. 성경상의 선지자들은 물론 예수님께서도 무릎을 꿇고 기도하셨지요.
बल्कि यीशु भी प्रार्थना करते समय घुटने टेकते थे।
전지전능하신 아버지 하나님 앞에 사람의 힘으로 할 수 없는 것을 구한다면 겸비하게 무릎을 꿇는 것이 당연합니다.
यदि आप कुछ ऐसा चाह रहे हैं जो मनुष्य की ताकत से नहीं किया जा सकता है, तो आपको सर्वशक्तिमान परमेश्वर के सामने घुटने टेकने होंगे।
물론 무릎을 꿇을 수 없는 환경이 있을 수 있지요.
ऐसी परिस्थितियां भी हो सकती है जब आप घुटने टेक नहीं सकते।
그런 특별한 경우를 제외하고는 무릎을 꿇고 기도하는 것이 성경적인 기도 자세입니다.
ऐसी स्थिति को छोड़कर यदि आप प्रार्थना करते समय घुटने टेकते हैं तो यह बिल्कुल बाइबल पर आधारित है
예, 다음으로 내 뜻대로 기도하는 것이 아니라 아버지 하나님의 뜻에 따라 기도해야 합니다.
और आपको अपनी इच्छा के अनुसार नहीं परंतु परमेश्वर की इच्छा के अनुसार प्रार्थना करनी चाहिए।
예수님께서도 누가복음 22장 42절 후반절에 내 원대로 마옵시고 아버지의 원대로 되기를 원하나이다 기도하셨죠.
यीशु ने भी इसी प्रकार प्रार्थना की, जैसे कि लूका बाईस अध्याय बयालीस में लिखा है, जहां उसने परमेश्वर से प्रार्थना की तो भी मेरी नहीं परंतु पिता तेरी इच्छा पूरी हो।
기도는 자기의 마음대로 하는 것이 아니라 하나님의 뜻을 쫓아서 해야 합니다.
आपको अपनी इच्छा या अपने खाते नहीं बल्कि परमेश्वर की इच्छा के लिए प्रार्थना करनी चाहिए।
야고보서 4장 2절에서 3절에도 너희가 얻지 못함은 구하지 아니하며 구하여도 받지 못함은 정욕으로 쓰려고 잘못 구함이니라 하셨습니다.
याकूब चार अध्याय दो से तीन पद कहता है, तुम लालसा रखते हो और तुम्हें मिलता नहीं, तुम हत्या करते हो, डाह करते हो और कुछ प्राप्त नहीं कर सकते, तुम झगड़ते हो और लड़ते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं, तुम मांगते हो पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो।
아버지 하나님께서는 우리가 구하면 주시겠다고 성경 곳곳에 말씀하셨습니다. 그런데 여러분이 구해도 응답받지 못하는 이유는 바로 정욕으로 쓰려고 잘못 구했기 때문입니다.
बाइबल के कई हिस्सों में पिता परमेश्वर आपसे वायदा करते हैं कि यदि आप मांगोगे तो वह आपको देगा। आप मांगते हो और नहीं पाते, इसका कारण यह है कि आप उसे अपनी ही इच्छा को पूरा करने के लिए गलत इरादों से मांगते हो।
정욕으로 쓰려고 구했는데 응답이 되면 결국 세상을 취하고 죄를 짓게 되지요.
और यदि आपने गलत इरादों से मांगा है और आप इसे प्राप्त कर लेते हैं तो आप संसार को अपने अंदर लेने लगेंगे और पाप करने लगेंगे।
이처럼 결과적으로 죄를 짓게 될 텐데 어찌 하나님께서 사랑하는 자녀들에게 응답해 주시겠습니까?
यदि आप अंततः पाप करेंगे तो परमेश्वर आपको कैसे उत्तर दे सकते हैं?
마태복음 6장 33절에 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라.
मत्ती छह अध्याय तैतीस पद कहता है, प्रभु ने कहा, इसलिए पहले तुम उसके राज्य और धर्म की खोज करो तो ये सब वस्तुएं तुम्हें मिल जाएंगी।
즉 하나님의 나라와 하나님의 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라 말씀하셨습니다. 그러니까 여러분 축복받아 가시는 분들 하나님 나라 의를 먼저 구해야 더 구해 먼저 먼저가 되는 거예요.
जब आप प्रार्थना करते हैं तो आपको व्यक्तिगत मामलों से पहले परमेश्वर के राज्य और धार्मिकता के लिए प्रार्थना करनी चाहिए।
그래 하나님이 그 믿음을 보시고 축복해 주시는 거죠.
तब परमेश्वर आपको देखता है कि आप में विश्वास है और वह आपको आशीष देता है।
내 일이 먼저고 내일 하려고 나서 그날 그때 시간 좀 나면 하나님께 드린다고 하고 좀 더 한다고 하면 이게 되겠습니까?
यदि आप काम भी करते हैं तो क्या आप इसे वफादारी से करते हैं?
하나님 나라가 먼저, 의가 먼저인 거예요.
तो क्या आप इसे वफादारी कह सकते हैं कि यदि आप अपना व्यक्तिगत काम पहले करते हैं और उसके बाद परमेश्वर का काम करते हैं?
신앙생활 잘하는 사람들은 항상 하나님 나라 의가 먼저이지 않습니까?
जो लोग परमेश्वर के प्रति वफादार हैं वे हमेशा उसके राज्य की धार्मिकता को प्राथमिकता देते हैं।
예, 여러분이 자신의 유익을 먼저 구하지 않고 하나님의 나라를 먼저 생각하고 기도한다면 그 기도는 하나님께 합한 기도가 됩니다.
यदि आप अपना लाभ नहीं बल्कि परमेश्वर के राज्य को चाहते हैं
그러면 여러분 개인의 기도 제목도 하나님께서 응답해 주시지요.
तो आपकी प्रार्थना परमेश्वर की दृष्टि में उचित होगी। तब परमेश्वर आपको आपकी व्यक्तिगत प्रार्थना को उत्तर देगा।
바로 이렇게 아버지 하나님의 뜻대로 기도하는 모든 성도님들이 되시기를 바랍니다.
मुझे आशा है कि आप सभी इसी प्रकार परमेश्वर की इच्छा के अनुसार प्रार्थना करेंगे।
다음으로 기도는 힘쓰고 애써서 간절히 부르짖어 기도해야 됩니다.
अब आपको अपनी प्रार्थनाओं में उत्साहपूर्वक पुकारना चाहिए।
예수님께서는 얼마나 힘쓰고 애써 간절히 기도하셨던지 땀이 땅에 떨어지는 핏방울 같이 되셨다 했지요.
यीशु बहुत उत्साह से प्रार्थना कर रहा था, उसका पसीना लहू की बूंदों की तरह जमीन पर गिर रहा था।
우리는 핏방울까지는 아니더라도 땀이 날 정도로 힘써서 기도해야 합니다.
भले ही आप उसकी तरह प्रार्थना ना भी करें तो भी आपको कम से कम इतनी लगन से प्रार्थना करनी चाहिए कि आप पसीना बहा सकें।
이것이 응답받는 영계의 법칙이기도 하지요.
उत्तर प्राप्त करना भी एक आत्मिक सिद्धांत है।
영계의 법칙, 응답받을 수 있는 영계의 법칙인 것이라 이 말이에요.
यह आत्मिक संसार का नियम है।
우리가 무조건 내가 하기 좋은 대로 기도하는 게 아니에요.
यह आत्मिक संसार का नियम है कि आपको पिता परमेश्वर की इच्छा के अनुसार प्रार्थना करनी चाहिए, अपनी इच्छा के अनुसार नहीं, बल्कि उत्तर तभी प्राप्त करेंगे जब आप परमेश्वर की इच्छा के अनुसार प्रार्थना में पुकारेंगे।
내 뜻대로 하는 게 아니에요. 아버지의 뜻을 쫓아 기도해야 이게 영계의 기도 응답받는 법칙이라 이 말이에요. 아버지의 뜻을 쫓아야 된다 이 말이에요. 아버지의 뜻과 어긋나는 것은 아무리 기도해도 소용이 없는 것이라 이 말이에요.
यदि कोई बात पिता की इच्छा के विरुद्ध हो जाती है तो चाहे कितना भी प्रार्थना करे वह व्यर्थ है।
창세기 3장 19절 전반절에
उत्पत्ति तीन अध्याय उन्नीस पद कहता है, और अपने माथे के पसीने की रोटी खाया करेगा।
하나님께서는 아담에게 내가 얼굴에 땀이 흘러야 식물을 먹고라고 말씀하셨습니다. 내가 얼굴에 땀이 흘러야 식물을 먹는다.
इसका मतलब है
땀 흘려 먹는다 이 말이에요.
कि आप कटनी को तभी काट काट पाएँगे जब आप पसीना बहाएँगे।
땀 흘려 식물을 얻는다 이 말이에요. 우리 이 농군들이 또는 뭐 고기 잡는 어부들이나 뭐 다 이런 저런 사람들이 땀 흘리지 않고 식물을 얻습니까?
हर कोई जो काम करता है, चाहे किसान हो या मछुआरे हो, वो पसीना बहाते हैं और फिर भोजन प्राप्त करते हैं।
땀 흘려 식물을 얻잖아요. 땀 흘려 고기도 잡잖아요.
पसीने के बिना कोई आय नहीं होती। यह परमेश्वर का वचन है।
이거 하나님의 말씀이라 이 말입니다. 육적으로도 땀 흘리며 일을 해야 먹을 것을 얻는 것처럼 영적으로 기도의 응답을 받기 위해서는 땀 흘리는 수고가 반드시 있어야 합니다.
जैसे आपको खाने के लिए पसीना बहाना पड़ता है, वैसे ही अपनी प्रार्थना का उत्तर प्राप्त करने के लिए आपकी प्रार्थना जोशीली होनी चाहिए।
아담이 불순종하기 이전에는 에덴 동산에서 땀 흘려 이렇게 수고하지 않았다.
इसका मतलब यह है कि आदम के आज्ञा न मानने से पहले अदन की वाटिका में इस तरह का पसीना और परिश्रम नहीं होता था।
그냥 하나님 주신 것만 먹고 살았어요. 주신 걸로만 마음껏 먹고 싶으면 먹고 뭐 병도 안 들고 아 그렇게 살 수 있었어요.
जब वह आत्मिक प्राणी था और परमेश्वर की आज्ञा का पालन करता था तो वह केवल वही खाकर जीवित रहता था जो परमेश्वर ने उसे दिया था।
불순종하지 않았을 때는 영 생명이었을 때는 불순종해서 생명이 이제는 육의 육의 사람으로 혼의 사람으로 바뀌어졌다 이 말이에요.
वह इस तरह जी सका जो चाहे खा सका और बीमार भी नहीं पड़ा।
육체의 사람으로 바뀌어졌다 이 말이에요.
हालाँकि उसने परमेश्वर के वचन का उल्लंघन किया, शारीरिक मनुष्य बन गया।
육체의 사람들 땀 흘려 먹어야 된다 이 말이에요.
वह शारीरिक मनुष्य में बदल गया और उसे खाने के लिए पसीना बहाना पड़ा।
그 소산을 얻어야 된다 이 말이에요. 여러분 천국 가면 육체의 사람입니까? 영의 사람입니까? 천국 가면 영의 사람. 천국 가면 땀 흘리지 않고 그냥 하나님 주신 대로 그냥 먹고 사는 거예요.
इसलिए जब आप स्वर्ग पहुँचेंगे तो क्या आप आत्मिक जन होंगे या शारीरिक?
행복하게. 땀 흘리지 않아도 마음껏 먹고 살 수 있고 행복하게 살 수 있는 거예요.
हम आत्मा के जन होंगे जिनकी जुताई हो चुकी है, तो वहाँ आप बस वही खा सकते हैं और जी सकते हैं जो परमेश्वर ने आपको दिया है और बिना पसीना बहाए खुशी से रह सकते हैं।
이제는 경작받아 영의 사람이 됐으니까. 나 육의 사람들은 땀 흘려 먹여야 된다 이 말이에요.
हालाँकि इसका मतलब यह है कि शारीरिक लोगों को पसीना बहाना चाहिए और खाना चाहिए।
예, 또한 하나님께서는 부르짖어 기도해야 함을 성경 곳곳에 말씀하셨지요.
बाइबल में भी परमेश्वर आपको कई बार प्रार्थना में पुकारने के लिए कहते हैं।
예레미야 29장 12절에는 너희는 내게 부르짖으며 너희는 내게 하나님께 부르짖으며 와서 내게 기도하면 내가 너희를 들을 것이요 라고 말씀하셨습니다.
यिर्मयाह उनतीस अध्याय बारह पद कहता है, तब उस समय तुम मुझको पुकारोगे और आकर मुझसे प्रार्थना करोगे और मैं तुम्हारी सुनूँगा।
즉 하나님이 우리의 기도를 듣는데 조건이 있습니다. 우리가 무조건 기도해서 듣는다는 게 아니에요. 들으신다는 게 아니에요.
सिर्फ इसलिए कि आप बिना किसी शर्त के प्रार्थना करते हैं, परमेश्वर आपकी बात नहीं सुनते।
우리가 기도할 때 아버지가 들으시는 조건이 있어요. 그 조건이 무엇이냐?
हमारी प्रार्थनाएँ उन परिस्थितियों के अनुरूप होनी चाहिए जो परमेश्वर चाहता है।
너희는 내게 부르짖으며 와서 내게 기도. 즉 하나님 앞에 와서 부르짖어 기도하면 하나님이 들으신다고 말씀한다 이 말이에요.
बाइबल कहती है कि पुकार के प्रार्थना करो, मुझसे पुकार कर प्रार्थना करो। दूसरे शब्दों में आपको परमेश्वर के सामने आना चाहिए, प्रार्थना में पुकारना चाहिए, तब परमेश्वर आपकी सुनेंगे।
또 예레미야 33장 3절에도 너는 내게 부르짖으라.
यिर्मयाह तैंतीस अध्याय तीन पद भी कहता है, मुझसे प्रार्थना कर, मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी बड़ी और कठिन बातें बताऊँगा जिन्हें तू अभी नहीं समझता।
내가 네게 응답하고, 즉 부르짖으면 하나님이 내게 부르짖는 자에게 응답하겠고 내가 알지 못하는, 저 기도하는 자가 알지 못하는 크고 비밀한 일을 보이리라 말씀하셨지요. 예수님께서는 이러한 아버지의 뜻을 잘 아셨기에 큰 소리로 기도하셨습니다.
वह हमें बताता है कि यदि हम परमेश्वर को पुकारें और प्रार्थना करें तो वह हमें महान और रहस्यमय चीजें दिखाएगा जो हम नहीं जानते, जो कि यीशु परमेश्वर की ऐसी इच्छा जानता था।
장사된 지 나흘이 된 나사로를 살리실 때도 큰 소리로 나사로야 나오라 하고 부르셨습니다.
इसलिए प्रार्थना करते समय उसने जोर से पुकार कर प्रार्थना की।
그 이미 죽은 사람이에요.
जब उसने चार दिन से मरे हुए लाजर को पुनर्जीवित किया तो उसने ऊंचे शब्द से चिल्लाकर कहा, लाजर निकल आ।
장사된 지 나흘이 돼서 이미 썩은 냄새가 난다고 그랬어요. 장사된 나흘이 되면 이미 썩은 냄새가 나죠.
लाजर पहले ही मर चुका था, उसे दफनाए हुए चार दिन हो चुके थे, वो सड़न की गंध आ चुकी थी।
하루만 지나도 냄새가 나요. 그래서 코든 항문이든 구멍 있으면 다 막아버리는 거 아니에요?
जब कोई व्यक्ति मर जाता है तो शरीर के सभी छिद्र बंद हो जाते हैं, क्योंकि सड़ा हुआ पानी निकलता है तो एक दिन बाद ही बुरी बदबू आने लगती है।
귀든? 아니면 썩은 게 물이 나오니까. 장사된 지 나흘이 됐어요. 그런데 왜 하나님은 큰 소리로 왜 기도하셔야 됩니까?
इस मरे हुए शरीर के लिए क्यों प्रभु को ऊंचे स्वर में प्रार्थना करनी पड़ी?
이미 아 죽어 장사 나흘이 됐는데 그냥 조용하게 주변 사람은 듣게 나사로야 나오너라 하시면 되지.
उसे मरे हुए चार दिन हो चुके थे, तो क्या चुपचाप प्रार्थना करना ठीक नहीं होता?
왜 성경은 큰 소리로 나사로야 나오너라 우리 주님이 외치시냐 이 말입니다.
यह वहां इकट्ठे हुए लोगों के सुनने के लिए था। हालांकि बाइबल कहती है कि प्रभु ने ऊंचे स्वर में चिल्लाकर कहा, लाजर बाहर आ।
심지어 십자가에 달리셨을 때에도 큰 소리로 부르짖어 기도하셨습니다.
यहाँ तक कि जब प्रभु को क्रूस पर लटकाया गया तब भी उसने ऊंचे स्वर में प्रार्थना की।
무슨 힘이 있습니까? 밤에 몇 번씩 이렇게 대, 대제사장, 헤롯 왕, 뭐 또 이렇게 또 본, 이렇게 끌려다니시고 굶주리시고 채찍에 맞아 조롱과 호롱까지 다 당하셨는데 지칠 때도 지치신 거 아닙니까?
प्रभु बहुत ही ज्यादा थक गए थे। रात में कई बार महायाजकों और राजा हेरोदेस द्वारा प्रभु को घसीटा गया, भूखा रखा गया, कोड़े मारे गए, उसका मजाक उड़ाया गया और सभी प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ा।
또 채찍에 맞아 피 흘리시고 또 십자가 지시고 골고다에 오르셔서 수많은 사람들이 조롱하고 비웃습니다.
तो क्या वह थका हुआ नहीं होगा? उसे कोड़े मारे गए, उसका लहू बहाया गया, उसे क्रूस पर चढ़ाया गया और वह गोलगोथा पहाड़ पर चढ़ उसे गोलगोथा पहाड़ तक ले जाया गया और अनगिनत लोगों ने उसका मजाक उड़ाया और उस पर हंसे।
그런데 십자가에 달려 또 이렇게 몇 시간 계시는데 무슨 말할 힘이 있겠습니까? 그런데도 성경은 큰 소리로 아버지 앞에 기도하는 장면이 나오죠.
इसके अलावा प्रभु को कई घंटों तक क्रूस पर लटकाया गया और उसमें बिल्कुल भी ताकत नहीं बची थी।
누가복음 23장 46절에 예수께서 큰 소리로 불러 가라사대 아버지여 내 영혼을 아버지 손에 부탁하나이다 하고 이 말씀을 하신 후 운명하시다 했죠.
फिर भी बाइबल कहते हैं कि प्रभु ने पिता के सामने ऊंची आवाज में प्रार्थना की। लूका तेईस अध्याय छियालीस पद कहता है, यीशु ने ऊंचे शब्द से चिल्लाकर कहा, हे पिता, मैं अपनी आत्मा तेरे हाथों में सौंपता हूँ।
예, 큰 소리로 불러 가라사대.
और इतना कहकर उसने प्राण त्याग दिए।
하나 힘도 없어요. 피 쏟으시고 그냥 지칠 대로 지치시고 정말 말 한마디 하기 힘드실 거예요.
प्रभु ने अपना सारा पानी और लहू बहा दिया था और उसके पास एक शब्द भी कहने की ताकत नहीं थी।
아버지여 내 영혼을 붙들어 주옵소서.
यदि आप प्रभु होते तो आपके पास बहुत कमजोर और शांत आवाज में प्रार्थना करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता।
참 이, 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 목이 그냥 이 소리밖에 안 나올 그런 상황입니다. 그런데도 온 마음과 힘을 다해 우리 주님은 부르짖어 하나님께 기도하시는 겁니다.
फिर भी हमारे प्रभु ने तेज आवाज में पुकारा और अपने पूरे हृदय और ताकत से परमेश्वर से प्रार्थना की।
왜? 이것이 하나님이 들으시는 영계의 법칙에 응답받을 기도인 것이라 이 말이에요.
इसका मतलब यह है कि यह एक ऐसी प्रार्थना है जिसका उत्तर आत्मिक संसार के नियमों के अनुसार दिया जाएगा, जिसे परमेश्वर सुनते हैं।
그러니까 우리 주님도 몸소 그렇게 다 행하시고 하나님의 사람들, 선지자들, 구약 또 신약 제자들, 바울들 모두가 부르짖어 기도했던 것이라 이 말이에요.
इसलिए हमारे प्रभु ने स्वयं यह सब किया और परमेश्वर के सभी लोग, भविष्यवक्ता, चेले, प्रेरित पौलुस ने भी पुकारा और प्रार्थना की।
이처럼 우리 예수님께서도 아버지 하나님의 뜻을 쫓아 늘 부르짖어 기도하셨던 것입니다.
जैसे कि लिखा है, यीशु ने भी पिता परमेश्वर की इच्छा के अनुसार अपनी प्रार्थना में ऊंचे स्वर से पुकारा।
그 외에도 이유는 많습니다.
왜요? 우리가 기도하는 것은 천사가 반드시 듣기 때문에 하늘의 천사, 우리를 바라보는 천사가 그 기도 소리를 듣습니다.
पुकारने और प्रार्थना करने के और भी कई कारण हैं। स्वर्गदूत हमारी प्रार्थना सुनते हैं, हम जो कुछ भी करते हैं वो उसे रिकॉर्ड करते हैं।
우리 일거수 일투족 모든 걸 다 기록하는 거예요.
वे हमारी प्रार्थनाएँ सुनते हैं और उन्हें प्रधान स्वर्गदूत तक पहुंचाते हैं
그 기도는 바로 받아요. 받아서 천사장에 인도하고 천사장은 아버지 보좌로 옮기는 거예요.
और हमारी प्रार्थनाओं की सुगंध और प्रार्थना विषय को पिता परमेश्वर के सिंहासन तक ले जाते हैं।
그 향로에 담는 거예요. 그러니까 부르짖어 기도해야 돼요.
लेकिन जब हम अपने मन में प्रार्थना करते हैं तो स्वर्गदूत नहीं सुन सकते, इसलिए हमें प्रार्थना में पुकारना चाहिए,
속으로 기도하는 것은 천사가 알아들을 수가 없다 이 말입니다. 아버지 하나님은 우리 중심을 아시기 때문에 아버지 하나님 알아들으시지만 우리가 일일이 기도하는 걸 아버지 하나님이 60, 뭐, 뭐 10억 인구가 기도하는 걸 그걸 듣고 계십니까?
क्योंकि परमेश्वर हमारे अंदरूनी हृदय को जानता है। वह सुनता है, भले ही हम केवल हृदय से प्रार्थना करें। हालाँकि वह एक अरब आत्माओं की सभी प्रार्थनाएँ नहीं सुनता।
다 사명 있는 천사, 그 개인의 개인에 따르는 하늘에 있는 천사들이 그 기도를 들어서 천사장에 옮기고 금의 향로에 아버지 담, 내 아버지 보좌에 담는 것이라 이 말이에요.
स्वर्गदूत इन प्रार्थनाओं की सुगंध और प्रार्थना विषय पहुंचाते हैं। प्रधान स्वर्गदूत स्वर्गदूतों से यह प्रार्थना विषय प्राप्त करते हैं और इसे पिता परमेश्वर के सिंहासन पर एक सुनहरे जार में रख देते हैं।
이게 속으로 기도하면 천사가 알아들을 수가 없다 이 말이에요. 그러니까 소리내어 기도해야 되는 것이라 이 말이에요.
इस कारण से हमें ऊँचे स्वर से प्रार्थना करनी चाहिए। यह बेहतर है कि हम प्रार्थना में पुकारें।
부르짖어 기도하면 더 좋겠고요. 다음으로 마음 중심의 기도를 해야 합니다.
इसके बाद आपको अपने हृदय की गहराई से प्रार्थना करनी चाहिए।
마음 중심의 기도를 해야 한다 이 말이에요.
आपको अपने हृदय के केंद्र से प्रार्थना करनी चाहिए।
하나님께서는 사람을 외모로 취하지 않으시고 중심을 보시기 때문입니다.
ऐसा इसलिए है क्योंकि परमेश्वर आपके हृदय को देखता है, ना कि आपके बाहरी स्वरूप को।
중심의 기도란 진정 마음에서 바라는 바를 입술로 내어 기도하는 것입니다.
हृदय की गहराई से प्रार्थना करना वह प्रार्थना है जो आप अपने हृदय में चाहते हैं।
다시 말씀드립니다. 중심의 기도란 진정 마음에서 바라는 바를 입술로 내어 기도하는 것이라 이 말입니다.
उसके लिए अपने होठों से प्रार्थना करना,
그러면 마음에서 별로 원하지 않는데도 기도하는 사람이 있을까요?
इसका मतलब है अपने होठों से वही प्रार्थना करना जो आप वास्तव में अपने हृदय से चाहते हैं।
예, 있습니다. 특히 하나님의 나라와 의를 위해서 기도할 때 그저 늘 하던 대로 형식적으로 기도하는 사람들이 있지요.
तो फिर क्या ऐसे लोग हैं, भले ही उनका दिल नहीं चाहता, फिर भी वो जो प्रार्थना करते हैं तो वे प्रार्थना में तो फिर वे प्रार्थना में क्या मांगते हैं?
예를 들어 머리로는 화평해야 함을 알기에 모든 사람과 화평하게 해 주옵소서라고 기도합니다.
विशेषकर जब परमेश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता के लिए प्रार्थना करते हैं तो कुछ लोग औपचारिक रूप से प्रार्थना करते हैं और अपनी प्रार्थना में उसी विषय को दोहराते हैं।
그런데 여전히 상대를 탓하는 마음, 상대를 미워하는 마음이 있는 것입니다.
उनके पास अभी भी ऐसा हृदय है जो दूसरों पर दोष लगाता है और नफरत करता है, जबकि वे प्रार्थना में बार-बार कहते हैं, कृपया मेरी मदद करें कि मैं दूसरों के साथ शांति बनाए रखूँ।
화평하기 위해서는 자신부터 바뀌어야 하지요. 예, 자신은 전혀 변화되지 않으면서 상대만 바뀌길 원한다면 이는 진실로 화평을 원하는 것이 아닙니다.
दूसरों के साथ शांति बनाए बनाने के लिए उन्हें पहले खुद को बदलना होगा। यदि आप स्वयं को बदले बिना दूसरों को बदलना चाहते हैं तो आप वास्तव में शांति बनाना नहीं चाहते हैं।
따라서 아무리 화평하게 해 주옵소서 해도 이는 중심의 진실한 기도가 아니지요.
इसलिए चाहे वे कितनी भी प्रार्थना करें, मुझे दूसरों के साथ शांति बनानी चाहिए, यह उनके हृदय की गहराई से की गई सच्ची प्रार्थना नहीं है।
하나님의 나라를 위한 기도도 마찬가지입니다. 아무리 거룩한 모습으로 또한 유창한 말로 기도한다 해도 아버지 하나님께서 보시는 것은 중심의 진실함임을 기억하시기 바랍니다.
परमेश्वर के राज्य के लिए प्रार्थना के साथ भी ऐसे ही है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप बाहर से कितने पवित्र दिखते हैं, आप कितना अच्छे से प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर जिस चीज पर ध्यान देते हैं वो है आपके हृदय की गहराई में सत्य को देखना।
이와 같은 맥락으로 마지막으로 기도는 반드시 믿음과 사랑으로 해야 합니다.
अंत में आपको विश्वास और प्रे, प्रेम से प्रार्थना करनी चाहिए।
야고보서 1장 6절에 7절에
याकूब एक अध्याय छह से पद छह से सात पद कहता है, पर विश्वास से मांगे और कुछ संदेह ना करे, क्योंकि संदेह करने वाला समुद्र की लहर के समान है जो हवा से बहती है, उछलती है।
오직 믿음으로 구하고 조금도 의심하지 말라. 즉 믿음의 기도가 응답이 되는 건데 의심하며 기도하면 응답이 되지 않는다 이 말이에요.
ऐसा मनुष्य यह न समझे कि मुझे प्रभु से कुछ मिलेगा।
그래서 조금도 의심하지 말라.
의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 바다물결 같으니 이런 사람은 무엇이든지 주께 얻기를 생각하지 말라 했습니다.
और संदेह के साथ प्रार्थना करने से हमेशा हमें परमेश्वर से स्पष्ट या तुरंत उत्तर नहीं मिल सकते हैं।
정말 응답받을 수 있을까? 안 되면 어떡하나?
यदि आप यह सोचते हुए प्रार्थना करते हैं, क्या मुझे सचमुच उत्तर मिल सकता है?
이렇게 의심하면서 하는 기도는 응답받을 수가 없습니다.
यदि नहीं मिल पाए तो क्या होगा?
정령 살아계신 하나님께서 응답하심을 믿고 하나님을 사랑하는 마음으로 기도해야 하지요.
तो क्या होगा? तो फिर आपको उत्तर नहीं मिल सकता। आपको सचमुच विश्वास करना चाहिए कि परमेश्वर जो कि जीवित है आपको उत्तर देगा और आपको भी परमेश्वर से प्रेम के साथ प्रार्थना करनी चाहिए।
또한 교회와 영혼들을 위해 기도할 때도 진정 교회와 영혼들을 사랑함으로 기도할 때 그 기도가 아름다운 향으로 올라갑니다.
जब आप अपने चर्च और आत्माओं के लिए प्रार्थना करते हैं, यदि आप वास्तव में चर्च और आत्माओं के लिए प्रेम से प्रार्थना करते हैं तो आपकी प्रार्थना वास्तव में सुंदर सुगंध में बदल जाएगी।
믿음과 사랑이 없이 드리는 기도는 하나님께서 흠향하실 만한 향이 되지 않지요. 그러므로 짧은 시간을 기도한다 해도 반드시 믿음과 사랑으로 기도하시기를 바랍니다.
विश्वास और प्रेम के बिना प्रार्थना वह सुगंध नहीं बन सकती जिसे परमेश्वर प्राप्त कर सकते हैं, कर कर सके।
지금까지 일곱 영이 기도를 측정할 때 무엇을 살피는지를 말씀드렸습니다.
इसलिए भले ही आप थोड़े समय के लिए प्रार्थना करें, आपको विश्वास और प्रेम से प्रार्थना करनी चाहिए।
기도 한 가지를 측정함에 있어서도 여러 가지를 두루 살피지요.
अब तक मैंने आपको बताया है कि आपकी प्रार्थना को मापते समय सात आत्माएं क्या जांचती हैं।
단순한 기도를 하는가 안 하는가, 몇 시간을 기도하는가만 살피지 않습니다.
जब सात आत्माएं किसी एक क्षेत्र को मापती है, जैसे कि विश्वास, तो वे कई चीजों को जांचती है।
하나님의 말씀을 기준으로 기도의 자세부터 마음 중심에 이르기까지 모든 면을 두루 정확하게 측정하십니다.
वे सिर्फ यह नहीं जांचती कि आप प्रार्थना करते हैं या नहीं, या आप कितने घंटे प्रार्थना करते हैं।
아, 왜 이렇게 복잡하고 왜 이렇게 힘들고 왜 이렇게 어려워요?
परमेश्वर के वचन के मापदंड के रूप में वे आपके व्यवहार से लेकर आपके अंदरूनी हृदय तक हर चीज को सही ढंग से मापते हैं।
힘들고 어려운 거 하나도 없어요. 여러분 호흡하시는 거 생각해 봐요.
क्या आपको लगता है कि प्रार्थना करना, प्रार्थना को उत्तर पाने की शर्तें बहुत सख्त और कठिन है?
언제 1분에 몇 번을 해야 된다 쉬어서 합니까? 아, 1분에 호흡을 몇 번 해야 내가 아, 죽지 않고 할 수 있다.
कुछ भी मुश्किल नहीं है। क्या आप अपनी सांसों को ऐसे गिनते हैं जैसे आप एक मिनट में कितने बार सांस लेते हैं?
쉬어가지고 아, 한 번, 두 번 쉬고 있습니까? 밥 먹을 때 얼마나 복잡해요.
क्या आप यह सोचकर सांस लेते हैं कि सांस कैसे ले?
수저 젓갈 챙겨야 되고 국이 있어야 되고 밥 먹고 국 먹고 반찬 뭐 집어 먹고 뭐 먹고 그 복잡하다고 쌈 먹고 식사하는 분 있습니까?
जब आप भोजन करते हैं तो क्या आप सोचते हैं कि आपने भोजन कैसे किया? इसके कई चरण हैं, जैसे कि चम्मच उठाना, भोजन को मुंह में डालना और चबाना।
이거 이거 집어넣고 골고루 먹어야 되고 뭐 이렇게 다 해서 근데 누가 밥 먹으면서 복잡하다 생각하는 분 있습니까?
क्या कुछ ऐसे लोग हैं जो खाना नहीं खाएंगे ये सोचते हुए कि क्योंकि यह प्रक्रिया तो बहुत ज्यादा कठिन है?
습관이 되면 그냥 그대로 하는 거라 이게 습관이 되면 기도도 뭣도 습관을 아버지가 원하시는 뜻을 따라 습관을 잘 들여놓으면 그냥 그대로 있는 거라 이 말이에요.
एक बार जब यह आदत बन जाए तो आपको बस इसे करना ही होता है। यदि आप अभी तक बताई गई बातों के अनुसार प्रार्थना करने की आदत बना ले तो ऐसा करना आपके लिए स्वाभाविक हो जाएगा।
그대로 힘든 게 하나도 없다 이 말이에요.
यह बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होगा।
하나님의 말씀을 기준으로 기도의 자세부터 마음 중심에 이르기까지 모든 면을 두루 정확하게 측정하십니다.
आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि यह बहुत बड़ा बोझ है।
이것을 성도님들이 아신다면 너무 복잡하다 하실 것이 아닙니다.
आपको यह कहते हुए अपना मन बना लेना चाहिए, मैं उस मापदंड को पास करने के लिए और अधिक परिश्रम पूर्वक प्रार्थना करूंगा।
나도 기도는 합격할 수 있도록 해야겠다. 이렇게 마음 먹어야 하지요. 그래서 마음의 소원을 응답받아 아버지 하나님께 영광 돌리는 성도님들이 되실 수 있기를 바랍니다.
मुझे आशा है कि आप इसी प्रकार प्रार्थना करेंगे और अपने हृदय की इच्छा को उत्तर प्राप्त करेंगे और पिता परमेश्वर को महिमा देंगे।
예, 이제 일곱 영이 네 번째로 측정하는 분야를 말씀드리겠습니다.
अब मैं सात आत्माओं द्वारा मापे जाने वाले चौथे गुण के बारे में बात करने जा रहा हूं, जो कि धन्यवाद है।
바로 감사입니다. 예, 뭐 항상 기뻐하라. 깨어 기도하라. 범사에 감사하라.
सदा आनंदित रहो, निरंतर प्रार्थना करते रहो, हर बात में धन्यवाद दो।
순서대로 나가고 있죠. 처음에 믿음이 가장 중요하니 믿음이 첫째인 것이고, 그 다음 기쁨, 그 다음에 기도, 그 다음에 감사.
यह क्रम से लिखा गया है। शुरुआत में विश्वास सबसे महत्वपूर्ण चीज है। पहले विश्वास आता है, फिर आनंद, फिर प्रार्थना, फिर धन्यवाद।
감사 역시 하나님의 자녀라면 당연히 마음에 맺히는 열매 중에 하나이지요.
धन्यवाद भी उन फलों में से एक है जिसे आपको परमेश्वर की संतान के रूप में उत्पन्न करना चाहिए।
참 믿음이 조금이라도 있는 사람은 어떤 상황과 조건 속에서도 중심에서 감사의 고백이 나옵니다.
जितना ज्यादा आपके पास सच्चा विश्वास है, थोड़ा सा भी, चाहे थोड़ा सा भी हो, आप हर परिस्थिति में धन्यवाद का अंगीकार करेंगे।
구원의 은혜 한 가지만 생각해도 감사가 나올 수밖에 없지요.
जब आपको याद आता है कि आपको उद्धार का अनुग्रह मिला है तो आप धन्यवादी हुए बिना नहीं रह सकते।
지옥에서 영원히 고통받을 영혼이었는데 구속의 은혜를 값없이 입었습니다.
आपको मूल रूप से हमेशा के लिए नरक में पीड़ा भोगनी थी, लेकिन आपको उद्धार का अनुग्रह दिया गया है।
영생을 얻었고 천국에서 영원히 살게 되었지요.
आपको अनंत जीवन दिया गया है और आप हमेशा स्वर्ग में रहेंगे।
그러니 어찌 감사가 나오지 않겠습니까?
आपको धन्यवाद कैसे नहीं दे सकते?
더구나 사랑의 하나님께서 우리 아버지가 되셔서 우리 삶을 한 걸음씩 인도해 가십니다.
इसके अलावा प्रेम का परमेश्वर आपका पिता बन गया है और वह आपके जीवन के हर कदम की अगुवाई कर रहा है।
이를 믿는다면 범사에 감사할 수밖에 없지요.
यदि आप सचमुच इस पर विश्वास करते हैं तो आप हर चीज के लिए धन्यवाद दिए बिना नहीं रह सकते।
구원받은 하나님의 자녀라면 특별한 감사의 조건이 없다 해도 범사에 감사할 수가 있습니다.
यदि आप परमेश्वर की उद्धार पाई हुई संतान हैं तो आप धन्यवादी हो सकते हैं, भले ही धन्यवाद देने के लिए कुछ विशेष चीज ना हो।
그런데 믿음이 성장하면 할수록 하나님께서 더 많은 것으로 축복해 주시기에 감사의 조건도 점점 많아집니다.
फिर जैसे जैसे आपका विश्वास मजबूत होता है, परमेश्वर आपको अधिक आशीष देते हैं। इस प्रकार आपके पास धन्यवाद देने के लिए अधिक कारण होते हैं।
하루에도 감사의 조건이 얼마나 많은지요.
केवल एक दिन में धन्यवाद देने के लिए आपके पास कितने कारण हैं?
사건, 사고가 너무나 많은 세상에서 지켜주심에 감사.
आपको इस संसार में सुरक्षित सुरक्षित होने के लिए धन्यवादी होना चाहिए, जहां बहुत सारी दुर्घटनाएं होती है।
차를 타고 다녀도 우리는 염려 걱정할 것이 전혀 없습니다. 또 악한 세력으로부터 지켜주시니 감사. 요한일서 5장 18절에 하나님께로부터 난 자마다 범죄치 아니하는 줄을 우리가 아노라. 여러분들이 하나님께로 나왔느냐 아니면 마귀로부터 나왔나?
पहले यूहन्ना पांच अध्याय अठारह पद कहता है, हम जानते हैं कि जो कोई परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वह पाप नहीं करता, पर जो परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है उसे वह बचाए रखता है और वह दुष्ट उसे छू नहीं पाता।
아마 대부분 다 하나님께로 나왔다고 할 것입니다. 하나님께로 난 자마다 범죄치 아니한 줄을 우리가 안다.
क्या आप परमेश्वर से पैदा हुए हैं या शैतान से?
즉 하나님의 자녀라면 범죄하지 않습니다. 내가 마귀의 자녀라면 범죄합니다.
आप यह कहना चाहेंगे कि मैं तो परमेश्वर से पैदा हुआ हूं।
하나님의 자녀라면 범죄하지 않습니다.
यह पद कहता है कि परमेश्वर से जन्मा कोई भी व्यक्ति पाप नहीं करता।
하나님께로서 나신 자가 저를 지키시며 악한 자가 저를 만지지도 못하느니라 했습니다.
आप जो परमेश्वर से जन्मे हैं कभी भी पाप नहीं करते।
그러니까 이렇게 하나님 말씀 빛 가운데 살면 말씀하기 사단 악한 자가 만지지 못하도록 하나님이 지켜주시기 때문에
यदि हम परमेश्वर के वचन में रहते हैं तो दुष्ट हमें छू नहीं सकता और हम परमेश्वर द्वारा सुरक्षित रहते हैं। इस संसार में अनगिनत बीमारियां हैं।
저 만지지도 못한다 이 말입니다.
यदि परमेश्वर आपकी रक्षा ना करें तो आप ऐसी एक या दो या तीन बीमारियों से भी ग्रसित हो सकते हैं।
이 세상에 무수한 종류의 질병이 있습니다. 하나님께서 지켜주지 않으시면 그 중에서 한 가지, 두 가지, 세 가지도 걸릴 수 있습니다. 갈수록 공기, 물 등 환경이 오염되고 있고 신종 질환들도 발생하고 있기 때문입니다.
ऐसा इसलिए है क्योंकि हवा और अन्य पर, पर्यावरणीय कारक प्रदूषित हैं और कई बीमारियां नई नई पाई जाती हैं।
그런데 하나님 앞에 범죄치 않으면 그 중에서 한 가지도 걸리지 않게 지켜주시니 이 얼마나 감사한 일입니까?
हालांकि जब तक आप परमेश्वर के सामने पाप नहीं करते, वह आपको सभी बीमारियों से बचाता है और आप कितने धन्यवादी हैं।
또 우리 몸이 수십 년 동안 제대로 작동하는 것도 감사한 일이지요.
आपको इस बात के लिए धन्यवादी होना चाहिए कि आपने आपके शरीर के सभी अंग कई सालों से अधिक अच्छे से काम कर रहे हैं और आपके शरीर में से, से लेकर पैर तक तंत्रिका तंत्र और रक्त वाहिकाएं कितनी जटिल है।
머리에서 발끝까지 신경과 혈관 조직들이 얼마나 복잡하게 얽혀 있습니까? 그 중에서 혈관 한 군데만 막혀도 또는 신경 조직 한 군데만 마비돼도 당장 몸이 정상적으로 움직이지 않지요. 그런데 여러분 중에는 수년 혹은 수십 년 동안 병원에 한번 가지 않는 분들이 대다수입니다.
यदि केवल एक रक्त वाहिका बंद हो जाती है या यदि केवल एक तंत्रिका कोशिका सुन्न हो जाती है तो एक पल में आपका शरीर ठीक से काम नहीं करता है।
그처럼 하나님께서 건강을 지켜주신 것입니다. 세상에는 구하다 해도 병을 고치지 못하고 죽어가는 사람들이 많지요.
हालांकि आप में से अधिकांश लोग कई सालों और कई दशकों से कई अस, आ, कभी भी अस्पताल नहीं गए हैं।
질병 하나를 고쳤다 해도 또 다른 질병이 들기도 합니다.
परमेश्वर ने आपको सुरक्षा दी है और आप स्वस्थ रहे हैं।
이전에 한번 치료했던 질병이 재발하는 경우도 적지 않습니다.
ऐसे बहुत से धनी लोग हैं जिन्हें बीमारियों का इलाज नहीं मिलता, लेकिन वे मर जाते हैं।
그런데 하나님의 말씀대로 사는 성도들은 질병에 걸릴 염려, 걱정이 없는 것만으로도 얼마나 감사한 일입니까?
भले ही वे एक बीमारी से ठीक हो जाए, फिर भी वे दूसरी बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। कई बार जिस बीमारी के बारे में उन्हें सोचना होता है तो वे उन्होंने सोचा था कि वे ठीक हो गए हैं, वे दोबारा हो जाती है।
혹여 어떤 질병이 틈탔다 해도 하나님께 치료받을 수 있는 길을 알고 있습니다. 또 이 제단에는 어떤 불치병과 난치병도 치료할 수 있는 하나님의 권능이 있지요.
आप में से वे लोग जो परमेश्वर के वचन के अनुसार जीवन जीते हैं, वे बीमार होने की चिंता नहीं करते हैं।
성도님들은 비싼 병원비를 들이지 않아도 믿음으로 기도받으면 치료받을 수 있습니다.
तो आपको कितना धन्यवादी होना चाहिए।
어찌 질병의 치료뿐이겠습니까?
यदि कोई बीमारी आपको लग जाए तो आप भली भांति जानते हो कि परमेश्वर किस प्रकार चंगा कर सकता है।
인생 문제, 사대 문제, 가족의 문제들도 해결받을 수 있고 축복받을 수 있습니다.
इसके अलावा इस चर्च में परमेश्वर की सामर्थ है जो किसी भी प्रकार की लाइलाज बीमारी को ठीक कर सकती है।
그것을 다 헤아릴 수 없을 정도로 많은 감사의 조건이 있는 것입니다. 저는 주님을 영접한 이후로 지금까지 늘 마음에 감사가 넘쳤습니다.
आप अस्पताल में महंगी इलाज के बिना बीमारियों के लिए प्रार्थना ग्रहण करके पिता परमेश्वर द्वारा चंगे हो सकते हैं।
육적인 환경만을 볼 때는 너무도 가난하고 힘들 때도 있었습니다. 또한 교회를 개척하여 지금까지 사람으로서는 견디기 어려운 일들도 여러 차례 겪었지요. 그러나 마음의 감사는 날로 더해졌습니다. 어떻게 그럴 수 있었을까요?
हालांकि मेरे हृदय में धन्यवाद और अधिक बढ़ गया है।
중심의 감사는 또 다른 감사를 낳기 때문입니다.
और ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा इसलिए है क्योंकि हृदय की गहराई से किया गया धन्यवाद और ज्यादा धन्यवाद को जन्म देता है।
저는 늘 감사의 조건을 찾아서 아버지 하나님께 감사의 기도를 합니다.
और मैं हमेशा धन्यवाद के लिए कारण ढूंढता हूं और पिता परमेश्वर को भी धन्यवाद की प्रार्थना करता हूं।
단지 감사의 기도뿐만 아니라 감사 헌금도 챙겨 드리지요.
मैं न केवल धन्यवाद की प्रार्थना करता हूं, बल्कि मैं परमेश्वर को धन्यवाद की भेंट भी अर्पण करता हूं।
늘 드리는 감사 헌금뿐만 아니라 특별한 감사의 조건을 찾아서 놓치지 않고 감사 헌금을 드렸습니다.
नियमित धन्यवाद की भेंट के अलावा मैं धन्यवाद देने के लिए एक विशेष कारण को ढूंढता हूं, परमेश्वर को धन्यवाद भी भेंट करता हूं, क्योंकि मैं हमेशा धन्यवादी और आभारी होने के लिए स्थितियां ढूंढने का आनंद लेता हूं, इसलिए मेरा आनंद कभी भी रुकता नहीं।
항상 감사의 조건을 찾아서 감사하기를 즐겨하기 때문에 감사의 조건이 그치지를 않습니다. 또 감사할 수밖에 없는 축복과 은혜를 아버지 하나님께서 끊임없이 만들어 주십니다. 물질의 축복도 항상 넘치게 주셨지요. 그러므로 성도님들도 범사에 감사하시기를 바랍니다.
फिर पिता परमेश्वर मुझे लगातार आर्थिक और अनुग्रह सहित आशीष देते हैं, जिसके लिए मैं धन्यवादी हुए बिना नहीं रह सकता।
당장 눈앞에는 어떤 어려움이 있다 해도 오직 하나님을 믿음으로 감사하십시오.
इसलिए मुझे आशा है कि आप भी हर चीज के लिए धन्यवादी होंगे, चाहे आप इस समय कितनी भी कठिनाइयों का सामना करें, बस धन्यवादी रहें और परमेश्वर पर विश्वास रखें।
그래서 하나님의 일곱 영의 기준에 합격할 수 있기를 바랍니다.
इसलिए मुझे आशा है कि आप परमेश्वर के सात आत्माओं के मापदंडों पर खरे उतरेंगे।
그런데 만약 감사할 일이 있을 때만 감사하고 어렵고 힘든 상황 때는 불평한다면 합격할 수가 없겠지요.
लेकिन यदि आप केवल तभी धन्यवादी होते हैं जब आपके लिए कुछ अच्छा होता है और जब कुछ गलत होता है तो आप शिकायतें करते हैं, तो आप उसे पार करने में असफल हो जाएंगे।
빌립보 4장 6절 7절에 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라.
फिलिपियंस फिलिप्पियों छह अध्याय और हम बाइबल पद पढ़ेंगे।
여러분 어떤 환경, 어떤 상황에 처해 있다 할지라도 이렇게 감사하면서 기도하고 계십니까?
फिलिप्पियों चार अध्याय छह से सात पद कहता है, किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना, विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाए, तब परमेश्वर की शांति जो समझ से बिल्कुल परे है, तुम्हारे हृदय, तुम्हारे विचारों को मसीह यीशु में सुरक्षित रखेगी।
큰 물고기 뱃속에 빠진 요나도 그렇게 감사하며 기도했고 사자 밥이 될 줄 알면서도 또 감사하며 기도했고 매를 맞고 피 흘려 깊은 감옥에 갇혀있는 사도 바울도 감사하며 한편 그 찬양도 하고 하나님 사람들 이렇게 했습니다.
आपके बारे में क्या है? चाहे आप किसी भी माहौल या स्थिति में हो, क्या आप धन्यवाद के साथ प्रार्थना कर रहे हैं? योना जो कि एक बड़ी मछली के पेट में गया था, उसने धन्यवाद के साथ प्रार्थना की। दानियल ने धन्यवाद के साथ प्रार्थना की, भले ही वह जानता था कि वह शेरों का भोजन बन जाएगा।
아무것도 염려하지 말고 우리 장로님들, 남성분님들 아무것도 염려하지 말고 오직 모든 일에 기도와 간구로 너희 구할 것을 감사함으로 하나님께 아뢰라.
प्रेरित पौलुस जी जिसे पीटा गया था, खून बह रहा था, एक गहरी जेल में कैद कर दिया गया था, वह धन्यवादी था और उसने प्रार्थना की। इसी प्रकार परमेश्वर के लोगों ने हर समय धन्यवाद के साथ प्रार्थना की है।
그리하면 모든 지각에 뛰어난 하나님의 평강이 그리스도 예수 안에서 너희 마음과 생각을 지키시리라 했습니다.
इसलिए बाइबल कहती है कि किसी भी बात की चिंता मत करो, परंतु हर एक बात में तुम्हारे निवेदन, प्रार्थना और विनती के द्वारा धन्यवाद के साथ परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किए जाए।
환경과 조건이 아무리 좋지 않다 해도 하나님을 믿음으로 범사에 감사하시기 바랍니다.
कृपया इन शब्दों को ध्यान में रखें, विशेषकर एल्डर्स और प्रभु में भाई।
그러한 믿음의 행함을 하나님께서 기쁘게 여기시고 모든 일에 합력하여 선을 이루어 주실 것입니다.
चाहे आपकी परिस्थितियाँ कितनी भी खराब क्यों ना हो, कृपया विश्वास से परमेश्वर को धन्यवाद दें।
그래서 늘 감사의 고백으로 영광 돌리는 성도님들이 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
परमेश्वर आपके इस प्रकार के विश्वास के कार्यों से प्रसन्न होगा और वह सब कुछ भलाई में करेगा। मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप हमेशा प्रभु यीशु मसीह के नाम पर धन्यवाद के अंगीकार के साथ परमेश्वर की महिमा करें।
들으신 말씀을 생각하면서 기도하시겠습니다. 사랑의 아버지 하나님, 성부 하나님의 품체 중 하나인 일곱 영에 대한 말씀을 듣고 있습니다.
आमीन। आइए हम आज के संदेश पर विचार करते हुए हम प्रार्थना करेंगे।
오늘 들은 귀한 말씀을 통해 어찌하든 축복 주기 원하시는 삼위일체 하나님의 사랑을 마음 절절히 새기고 또 새기며 각각의 믿음의 분량에 따라 더욱 하나님을 기쁘시게 해드리는 기쁨과 기도와 감사의 향을 올려드림으로 응답과 축복의 열매가 넘치는 복된 만민이 되게 하여 주옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 원로 목사님의 환자를 위한 기도를 받겠습니다. 아픈 곳이나 연약한 곳 위에 손을 얹고 기도받으시고 아프지 않은 분들은 가슴에 손을 얹고 마음의 소원을 위해 믿음으로 기도받으시기 바랍니다.
ये समय होगा कि हम बीमारों के लिए चरवाही के प्रार्थना को ग्रहण करेंगे। यदि आप बीमार हैं तो अपना हाथ बीमार अंगों पर रखिए। यदि आप बीमार नहीं हैं तो अपने हृदय पर अपना हाथ रखिए। इस प्रार्थना को विश्वास के साथ ग्रहण करें।
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
हालेलुया। सर्वशक्तिमान प्रेमी पिता परमेश्वर, कृपया अपना हाथ सभी विश्वासियों पर रखिए जो इस प्रार्थना को समय और दूरी को मिटाते हुए ग्रहण कर रहे हैं।
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
उन सभी पर अपना हाथ रखिए जो GCNTV शाखा कलीसिया, ईसानी कलीसिया और संसार भर में केबल सैटेलाइट के द्वारा देख रहे हैं।
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환란도 물리쳐 주옵소서.
उनके हृदय में विश्वास को बोइए, नकारात्मक विचार और शक की सेना को निकाल दीजिए।
머리부터 발끝까지 오장 육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
सभी तरह के दुख और क्लेश उन्हें छोड़कर चले जाए। पवित्र आत्मा की आग के द्वारा सिर से लेकर पैर तक कोशिकाओं, ऊतकों, तंत्रिकाओं, सभी अंदरूनी अंगों, आंतों सहित उनके बीमार और भावात्मक अंगों को जला दीजिए। शिष्य की ज्योति उन पर आ जाए।
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
मैं यीशु मसीह के नाम से आज्ञा देता हूँ, शत्रु दुष्ट शैतान सब जीवाणु विषाणु और दुर्बलताएं दूर हो। ज्योति उन पर चमके, उनके असाध्य दीर्घकालीन रोग पवित्र आत्मा की आग के द्वारा झुलसा दीजिए।
빛이여 임하라. 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
सभी प्रकार के महामारियां और फैलने वाले रोग जैसे मलेरिया जला दीजिए।
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
सभी संक्रामक रोग जैसे जुकाम, बुखार उनसे दूर हो।
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
पिता उन्हें हर प्रकार के जीवाणु विषाणु बैक्टीरिया से सुरक्षा दीजिए।
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
उनके सभी प्रकार के कैंसर, पेट के कैंसर, फेफड़े के कैंसर, जिगर के कैंसर, छाती के कैंसर, गर्भ के कैंसर, सभी प्रकार के रोग, स्त्री रोग, थायराइड के रोग, सभी प्रकार के सूजन, जलन से चंगाई दीजिए।
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염 증도 깨끗게 하여 주옵소서. 소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
पोलियो, सदमे, गठिया, हर्निएटेड डिस्क, बहुत से रोग लोगों से उन्हें ठीक कीजिए।
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
सभी प्रकार के दर्द उनसे दूर हो।
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
पीठ दर्द, सिर दर्द और मानसिक रोग गायब हो जाए।
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
मिर्गी, स्वालीनता, उदासी, तंत्रिका रोग, सभी प्रकार की दूसरी बीमारियों से आजाद कीजिए।
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
सभी प्रकार के लकवे के रोगों से आजाद कीजिए। वे उठे, चले और कूदे, कमजोर आंखें ठीक हो जाए, कान सामान्य हो जाए, अंधे देखने लगे, बहरे सुनने लगे, गूंगे बोलने लगे।
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
दुर्घटना के बाद के प्रभाव ठीक कीजिए, उनकी टूटी हड्डियां ठीक हो जाए, मृतक तंत्रिकाएं कोशिकाएं फिर से बन जाएं, जलन दहन संवेदना उनसे दूर हो पिता, वहां कोई दाग न रहे।
화상 입은 것도 온전케 하옵소서. 화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
सभी प्रकार की दवाओं के इस्तेमाल और विष और उनके पदार्थ की लत से साफ हो जाओ पिता।
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
मृतक कोशिकाओं को तंत्रिकाओं को फिर से जिला दीजिए और मृतकों को जिला दीजिए।
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
गर्भधारण की आशीष दीजिए।
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 곳에 잡은 악의 영들아 물러가라.
आप गर्भधारण की आशीष प्राप्त करने पाए, मैं यीशु मसीह के नाम से आज्ञा देता हूँ। शत्रु, दुष्ट, शैतान, हवा में मौजूद शासक, बुराई की सेना, उनके दास उनसे दूर हो।
그의 사자들도 물러갈지니라.
दुष्ट आत्माएं, अशुद्ध आत्माएं, धोखे की आत्माएं, कपट की आत्माएं, अलग करने वाली आत्माएं, सारी अंधकार की सेना दूर हो।
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
दुष्ट और अंधकार के सारे बंधन खुल जाए, उनसे दूर हो।
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
ज्योति उन पर चमक जाए। पिता परमेश्वर, उन्हें प्रार्थनाओं में चिल्लाने की ताकत दीजिए और पापों को निकाल फेंकने की सामर्थ दीजिए और वे पवित्र बन जाएं।
빛이여 임하라. 아버지 하나님 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서. 영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
जैसे उनकी आत्मा समृद्ध होती है, वे अच्छे स्वास्थ्य में बने रहे। उनके परिवारों में भी सुसमाचार का प्रचार किया जाए।
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
उन्हें सभी प्रकार की दुर्घटना और विपत्तियों से सुरक्षा दीजिए। उन्हें हर चीज में सफल जीवन जीने की आशीष दीजिए।
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
कृपया अपने बच्चों को, घरों को, कार्यशालाओं को पवित्र आत्मा की आग के बारे में स्वर्गीय सेना, स्वर्गदूतों अपनी धधकती आंखों के द्वारा सुरक्षा दीजिए।
학생들에게 지와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서.
विद्यार्थियों को बुद्धि समझ दीजिए। उनके हृदय अधिक जुनून और पढ़ाई की इच्छा से भर जाए।
마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
संसारिक चीजों से उनके मन हृदय को दूर रखिए। उनके हृदय में अधिक जोशीला प्रेम रोपिए। अपने बच्चों को आशीष दीजिए, चाहे वे खाए पिए या जो कुछ भी करे, वे सब चीजों में आपके नाम को महिमा दे।
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다. 나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
वे जीवित परमेश्वर का अंगीकार करे और गवाही दे कि मैं परमेश्वर से मिला हूँ, मैंने परमेश्वर का अनुभव किया है, उससे उत्तर और आशीषों को प्राप्त किया है।
아버지 하나님 감사합니다. 홀로 영광 받으옵소서.
पिता परमेश्वर आपका धन्यवाद। केवल आपका ही नाम महिमा प्राप्त करे।
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ, आमीन।
아멘.
만민찬양 100장 내 사랑 투어를 부르시면서 준비하신 헌금을 드리시겠습니다.
आइए हम मानवीय स्तुति गाएंगे। इस।